हेलो एवरीवन, वेलकम और वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल दे सौंदरिया विला, कैसे हैं आप सब, I hope you all are doing great और आप सभी सेफ होंगी, तो आज मैं आपके साथ में अपना जो करेंट स्कीन केर है, जो मैं रिसेंटली जो जो प्रोड़क्स से अपना स्कीन केर कर र जादा टाम बेस ना करके वीडियो शुरू करते हैं, let's get started, I am back with my products जो मैं रिसेंटली यूज कर रही हूं और बहुत easy step है, जो मैं आपको बताने वाली हूं, guys, आपको आपना skincare जो है बहुत easy रखना चाहिए और बहुत छोटा सा skincare रखना चाहिए जो आप डेली फोलो कर से मैं आपको बताने वाली हूं क्या-क्या जो ideal step होते है skincare के, ideal step में CTM होता है, cleanser, toner, moisturizer तो ये तीनों बहुत जरूरी होते हैं, आपको daily basis पे दो time जरूर करने चाहिए, first तो आप day time में करते हो, जो सुबह, उसके बाद में आपको रात को सोने से पहले आपको face clean करना चाहिए, और अगर आपने makeup use किया है, तो आपको एक makeup remover use करना चाहिए, अच्छा हो वो, जो आपको पूरा makeup हटा दे, cleanser भी आपको पास ऐसा होना चाहिए, जो आपका थोड़ा बहुत makeup तो remove करी दे, तो guys, अगर makeup किया है, तो आप makeup का skincare अलग होता है, तो मैं without makeup का skincare बता रही हूं, जो मैं daytime में prefer करती हूं, करना और जो मैं recently कर रही हूं, काफे time से मुझे doctor ने भी recommend किया था, ये skincare तो इसलिए मैं ज्यादा हद तक follow करती हूं, तो guys, मैं आपको बता देती हूं, मैं cleanser जो use कर रही हूं, वो है, ये recently मैं ये use कर रही हूं, Cetaphil का gentle skin cleanser, जो मुझे बहुत ज् पसंद है, और इसकी वीडियो में आपको, मैं पहले बना चुकी हूं, चैनल पे available है, आप वहाँ जाके देख सकते हैं, और guys, चलिए बात करते हैं, आगे क्योंकि मैंने उस वीडियो में सारा इसके बारे में बता रखा है, आपको purchase करना है, तो वो वीडियो जरूर देखे उसके बाद में आप purchase कर सकते हैं, क्योंकि उस वीडियो में सारा बता रखा है, इसके बारे में, and guys, ये gentle skin cleanser है, face and body दोनों पे आप use कर सकते है, all skin types है, मेरी skin थोड़ी sensitive है, तो मुझे doctor ने recommend किया था, और मैं आपको बता दू, ये world vibe में काफी famous face wash है, इसलिए मुझे मैं प बार अप्लाए करके दिखा देती हूं कि मैं किस तरीकी से daily basis पे इसे use करती हूं, तो guys, ये lock है, ये open हो गया, अब मैं आपको दिखा देती हूं कि मैं इसको किस तरीकी से use करती हूं, ये guys, ये मेरे पास spray bottle is में water है, जो मैं अपने face पे अप्लाए करूंगी, इसको लगाने करता है, तो आप ये ना समझें कि ये clean नहीं कर रहा है, ये बहुत easily आपके face को clean कर देता है, आपको कम से कम एक मिनट तक तो use करना है चाहिए, जिससे आपके face के सारी dirt और जो भी pollution वगेरा वो सब clean हो जाए, ये मेरा day time का skincare है, guys, ये ज्यादा foam create नहीं करता है, ज्यादा क्या बिल्कुल भी foam create नहीं करता है, बढ़ा आपको face को है ना, बहुत अच्छे से clean कर देगा, अब अपनी neck पे भी लगाएं, अबने face के सभी areas पे, इसको जितना भी area आप forehead हो गया, आप पूरे face को बहुत अच्छे से clean करें, इसको wash कर लेती हूं, मैंने अपना face wash कर लिया है, इसको pad dry करूंगी, अब ध्यान रोके आपके अपने face को pad dry करें, कोई soft towel रखें अपने face के लिए, और हो सके तो अपने face का तो towel होता है, उसको अलग ही रखें, कोई छोटा सा towel जैसे मैंने ले रखा है, यह छोटा सा है, यह मेरा face towel है, इससे मैं अपना face clean करती हूं हमेशा, और कुछ time use करके आपको towel को wash करना चाहिए, इससे hygiene maintain रहता है, and that's it guys, मेरा face बिल्कुल clean feel कर रहा है, और कोई भी dirt वगरा कुछ भी नहीं है मेरे face पे, you can see guys, यह बहुत अच्छा face wash है, मैं आपको recommend करूंगे कि आप एक बार जरूर इसको try करें, अगर आपकी skin sensitive है, acne prone है तो भी आप इसको use कर सकते हैं, because यह all skin types है और यह face wash doctors बहुत doctors हैसे हैं जो recommend भी करते हैं, and guys second, जो है toner, तो toner के लिए मैं use करते हैं, यह जीवा का rose water, जो मैं recently use कर रही हूँ, you can see इतना खाली भी कर चुकी हूँ मैं, तो toner के लिए मैं इसे use कर रही हूँ, मुझे rose water बहुत अच्छा लगता है, और इसकी वीडियो भी मैंने बना रखी है जो आप देख सकते हैं, जाके एंस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी वीडियो का लिंक डाल दूँगे और इसकी वीडियो का भी आप वहां से जाके देख सकते हैं, guys चलिए, आपको इसको उपन करना है और जस्ट शेक करना है और अपलाय करना है, that's it, guys यह रोस वर्टर बहुत अच्छा है, यह जीवा अरवेदा का है, यह मुझे काफी सूट करता है, और इसके उपर मैंशन है, और आप इसको पर्चेस कर सकते हैं, मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक देदूंगे, आप वहां से जाके पर्चेस कर सकते हैं, that's it, guys, आपको इसको इस तरीके से लगाना है ताकि आपकी स्किन में बहुत अच्छे से पैनेट्रेट हो सकें, यह स्किन केर काफी एजी है तो मैं इसको फॉलो कर पाती हूं दिन में दो टाइम, अब थर्ड स्किन को इसको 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 आपकी स्किन को इतना अच्छा से मॉस्चुराइज कर देगा, तो मॉस्चुराइजर एज़ वाटर होता है हमारी स्किन के लिए तो यह एज़ वाटर यूज होता है, अच्छली आपको अपने फेस पे लगाओ के तो आपको इसा लगेगा कि जैसे आपके स्किन पानी पीरी हो, होता हमा दो मुझे तो इसा आपको अच्छा, थोधा साँ यूज वह एक हो पीछा का मुझे तो इसकी पर फाइज होाथ होता है का इसलिए फुज आगा को यूसट कर दोगी वाक, भाऊ तैस बना इसा लिंक करा दोगी कर, वह भी रिजल्ट है वह भी मुझे बहुत जादा पसंद है इसको में मैं काफी तैम से यूज कर रही हूँ और यूगन सी मैंने चोटी वाली पैकेजिंग ही पर्चेस की हुई है भी यह भी काफी तैम तक चल जाती है आपके और इसका अगर आपको particular review चाहिए तो मैं एक दूसरी वीडियो उपलोड बना दूँगी उसके ओपर आप जाके देख सकते हैं इसका review या फिर आप comment box में बता सकते हैं ये you can see ये enough है you can see enough है आपके face के लिए आपको dot dot करके लगाना है अब आपने पूरे face भी लगाओ इसको और आपसे और फिर मसाज करो ये ये आपके इसके में बहुत अच्छे से पहनेट्रेट हो जाएगी इसके खावरो LA that's it guys and guys face का हो शुका है और इतना मतलब मैं ये तीन स्टेपी फॉलोग करती हूं Krisynції जो एजी भी रहते हैं आपको एजी रखना चाहिए और लिप्स को भी नहीं भूलना है आपको लिप्स के लिए मैं यह मालय की लिप बाम है जो यूज कर रही हूं यह लिप बाम मुझे काफी पसंद है क्योंकि मेरे लिप्स को काफी अच्छे से हाइडराइड करती है और मौस्चर काफी लौक रहता के लिप्स खराब नहीं होते हैं इस लिप्स लिप्स इससलिए जरूर ही यूज करती हूँ एज लिप्स के लिए आपको पसंदो तो मैं आपको इसमें से कोई भी चीज परसंदो तो मैं दिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनके प्रवाइड करा दूंगे और कुछ प्रोड़क्स की मैंने इंडिविजवल रिव्यू बनाई हुए जो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं और आज कर रिव्यू ब